श्री गणेशाय नमः। गणेशा स्पीक में स्वागत है आपका। आज जो हम बात करने जा रहे हैं, दिसंबर का महीना बारह राशियों के लिए कैसा जाने वाला है। यहाँ जो हम आपके साथ बात करेंगे ये एक जनरल प्रेडिक्शन होगा। अगर अपने खुद के बारे में और डिटेल जानना चाहते हैं तो गणेशा स्पीक डॉट कॉम आप जा सकते हैं और वहाँ अपने बारे में जान सकते हैं। सबसे पहली राशि आ रही है मेष राशि। महीने की शुरुआत आपके लिए काफी अच्छी रहने वाली है।
आपके लिए यह सलाह दी जाती है, जानबूझकर या अनजाने में किसी भी चीज में न पड़े जो इलीगल हो सकता है।
नौकरी करने वाले Aries जातकों को उनके वरिष्ठ अधिकारी सर आंखों पर रखेंगे और आपकी कई मामलों में राय भी ली जाएगी।
व्यापार करने वाले जो मेष जातक है, इनके लिए महीना थोड़ा ज्यादा एफर्ट लगाने वाला होगा। थोड़ा ध्यान देने की भी आपको जरूरत होगी।
फाइनेंशियली यह महीना आपके लिए लाभकारी रहेगा। किसी सीनियर के सहयोग से आपकी इनकम में बढ़ोतरी हो सकती है।
अगर एजुकेशन की बात करें तो उसमें आप कुछ ज़्यादा ही घुल मिल जाएंगे और आपको अपने टीचर से साथ भी काफ़ी मदद मिलेगी, मतलब उनका सपोर्ट मिलेगा।
परिवार के लिए थोड़ी दूरी शायद बन सकती है या आपकी जर्नी भी हो सकती है।
मैरिड लाइफ में चले आ रहे तनाव में थोड़ी कमी जरूरी होगी, लेकिन अभी समय ज़्यादा अच्छा नहीं है, इसलिए अपने पार्टनर को परेशान ना करें।
सेहत के हिसाब से यह महीना ठीक ठाक रहेगा। उचित एक्सरसाइज और अच्छा भोजन करें।
महीने का जो मध्य भाग है वो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। कुछ लोग शादी के बंधन में भी बन सकते हैं। वृषभ राशि के लिए दिसंबर का जो महीना है ये एवरेज साबित होने वाला है।
आप ये सोचने के लिए थोड़ा टाइम निकाल सकते हैं कि आखिर जीवन में गलतियां कहाँ हो रही है। यदि आप समझ रहे हैं या जान लेंगे तो इस महीने का बेहतर बना सकते हैं।
आप पर कोई बिना वजह आरोप लग सकता है, इसलिए थोड़ा सा सावधान रहे। खुद कोई गलती ना करे। कुछ समय बाद आपको सफलता मिल ही जाएगी। आपके एनिमीज कुछ नहीं कर पाएंगे।
आपकी मैरिज में अगर कोई बाहरी व्यक्ति दखल अंदाज कर रही है तो आपको अलर्ट हो जाने की जरूरत है। आपका जीवन साथी भी आपके ऊपर शक कर सकता है।
यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो आप उन्हें शादी के लिए प्रपोज कर सकते हैं। ऐसी संभावना है कि आपके प्रपोजल को स्वीकार कर लिया जाएगा।
वर्किंग प्रोफेशनल को अपने काम को अपने काम पर थोड़ा और फोकस करना चाहिए। बिजनेसमैन के लिए यह महीना बहुत लाभदायक रहेगा, लेकिन अपने पार्टनर से बिना वजह कोई भी तीखी बात न करे, इससे आपके संबंधों पर असर पड़ सकता है।
आपकी जो प्रोफेशनल वर्क साइड है आपकी, वहां भी आपको थोड़ा ज्यादा ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी।
बिजनेसमैन के लिए यह महीना बहुत लाभदायक रहेगा, लेकिन अपने पार्टनर से बिना वजह कोई भी तीखी बात न करे, इससे आपके संबंधों पर असर पड़ सकता है।
ट्रिप्स पर जाने के लिए ये महीना दूसरा और तीसरा सप्ताह इस महीने का आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए दो हज़ार इक्कीस का आखिरी महीना एवरेज रहेगा। खास तौर पर आपके अपनी सेहत को लेकर काफी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इस महीने में आपको फिजिकल चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है।
लेकिन मैरिड लाइफ जो है वो आपकी अच्छी जाने वाली है। सुख और प्रेम से आप काफी सुकून महसूस करेंगे, जीवन साथी के साथ काफी खुश रहेंगे।
लवर्स को इस महीने थोड़ा सावधान रहना चाहिए क्योंकि उनका प्रिय थोड़ा डिमांडिंग हो सकता है।
आपको अपने विरोधियों के प्रति सावधानी बरतनी रहेगी, क्योंकि इस समय में बहुत मजबूत होने की संभावना लग रही है। छोटी छोटी बातों पर दूसरों से झगड़ने की इच्छा आपको अंदर बढ़ा सकती है, इस पर काबू रखना भी बहुत जरूरी होगा।
वर्किंग और प्रोफेशनल जो लोग हैं उनको रिजल्ट थोड़ा अच्छा मिलने वाला है, इनकी मेहनत रंग लाने वाली है, उन्हें भी अच्छे फल मिलेंगे।
जो लोग बिजनेस में है उन्हें भी अच्छे फल मिलेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति कमजोर नहीं होगी, फिर भी आपको अपने खर्चों पर थोड़ा काबू रखना चाहिए।
ट्रिप्स पर जाने की बात करें तो दूसरा सप्ताह इस महीने का काफी अच्छा लग रहा है, लेकिन हेल्थ का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। कर्क, इस महीने में वर्किंग प्रोफेशनल को अपनी फील्ड में स्टेबिलिटी बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए। उन्हें इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि ऑफिस में सिचुएशन उनके पक्ष में नहीं है।
आपको इस महीने सावधानी ये विषय में बरतने की जरूरत है कि किसी की पॉलिटिक्स का आप शिकार ना हो।
आपको ऑफिस से जुड़े किसी भी व्यक्ति पर पूरी तरह से भरोसा नहीं करना चाहिए। फाइनेंशियल मामलों में कड़ी मेहनत के बावजूद उतना लाभ प्राप्त नहीं होंगे।
इसी के साथ कोई अचानक खर्च आपकी बचत का बड़ा हिस्सा खत्म कर सकता है, इसलिए आप ध्यान रखिएगा। ज्यादा खर्च के कारण आप थोड़े निराश हो सकते हैं।
इस दौरान आपको अपने परिवार के सदस्यों के साथ ज्यादा फाइनेंशियल चीजों को लेकर डिस्कशन भी नहीं करना है, उनसे ज्यादा उम्मीद भी नहीं रखनी है।
इस महीने सोशली आप थोड़े सक्रिय रह सकते हैं। इस दौरान आप कई लोगों से मिलेंगे और आपका सोशल सर्कल बड़ा होगा।
मैरिड लाइफ के लिए भी स्थितियां अच्छी नजर आती है।
इस दौरान कपल उनके बीच में इमोशनल इम्बैलेंस के कारण मुश्किलों का सामना करेंगे।
स्टूडेंट की अगर बात करें तो इनको इस महीने ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, साथ साथ उनको रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा।
यदि आप पहले से किसी हेल्थ रिलेटेड इश्यू का सामना कर रहे हैं तो वो सिचुएशन आपके लिए और भी कॉम्प्लिकेटेड होने वाली है।
इस दौरान आपको पेन, सूजन, आंखों अथवा पैरों से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है।
इसको गंभीरता से ले और डॉक्टर की सलाह जरूर ले।
यह महीना आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि इस महीने आपके हाथ में बहुत बड़ी बड़ी चीजें आने वाली है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस आपके मौके कम कर सकता है, इसलिए थोड़ा ध्यान रखिए।
वर्किंग प्रोफेशनल के लिए इस महीने कुछ नई अपॉर्चुनिटीज आने वाली है, उनसे हाथ से ना जाने दे।
यदि बॉस आपको कोई काम देता है तो उसे लपक कर आगे बढ़े। बिजनेस के लिए यह महीना काफी अच्छा रहेगा। आपको बिजनेस एक्सपांशन का लाभ भी मिल सकता है।
लव लाइफ में कुछ और प्रेम बढ़ेगा और मिलेगा। आपका पार्टनर आपके दिल को हर हाल में जीत लेगा, इससे आप बहुत खुश होंगे।
शादीशुदा लोगों की मैरिड लाइफ ये महीने बहुत अच्छी जाने वाली है, जीवन में जो है महक उठेगी।
आपकी आपसी समझदारी से परिवार के प्रति जिम्मेदारियां बढ़ेगी। आप अपने रिश्तों को बेहतर तरीके से निभाएं।
आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, लेकिन घर में किसी बात को लेकर हल्की फुल्की समस्याएं आ सकती है, वहां लापरवाही न बरते और सावधान रहे।
अगर हम एजुकेशन की बात करें तो स्टूडेंट के लिए ये महीने की जो शुरुआत है वो काफी अच्छी रहने वाली है।
महीने की शुरुआत में आप किसी भी जगह पे ट्रिप पर जा सकते हैं। इसके अलावा महीने का आखिरी सप्ताह भी अच्छा रहे।
कन्या राशि, यह महीना काफी अच्छा रहने की संभावना बता रहे हैं गणेश जी। बस आपको अपने ऊपर भरोसा रखना होगा और कॉन्फिडेंस से अपने काम पर जुट जाना होगा।
हेल्थ वाइज आपकी बात करें तो इस महीने आपको कोई स्किन की समस्या हो सकती है, आपने संभालने की जरूरत है। थोड़ी सी भी लापरवाही यहाँ अच्छी साबित नहीं होनी।
ज्यादा गर्म भोजन का इस्तेमाल ना करें, यह आपकी सेहत बिगाड़ सकता है। परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा। परिवार की जरूरतों को समझते हुए अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बखूबी निभाएं।
वर्किंग प्रोफेशनल जो लोग हैं उनके लिए रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, लेकिन आपको अपने कलीग्स पर भरोसा रखना होगा और उनके खिलाफ कुछ भी बोलने से बचना होगा, नहीं तो वे हेल्प नहीं करेंगे, उसकी बजाय आपके खिलाफ भी हो सकते हैं।
मैरिड लाइफ में समय सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी को छोटी मोटी हेल्थ इश्यूज हो सकती है।
लवर्स के लिए महीना अच्छा रहेगा। आप अपने प्रेम को शादी में बदलने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे और उसमें आपको सफलता भी मिल सकती है।
प्रवास पर जाने के लिए महीने का पहला और तीसरा सप्ताह काफी अच्छा है।
यह महीना आपके लिए एवरेज कहा जा सकता है। आपको ध्यान रखना होगा, आपसे पास्ट में काफी गलतियां हुई है और यह साल का आखिरी महीना है, तो उन गलतियों पर विचार करें और उससे कुछ सीखने का प्रयास करें।
मैरिड लाइफ में जो समस्या चली आ रही थी उन्हें दूर करने का आप प्रयास करेंगे। इस बार कम्युनिकेशन बनाने की कोशिश करें।
अपने जीवन साथी को कहीं बाहर घूमने ले जाना चाहिए, उनके साथ खूब बात करें ताकि वह अपने मन से समस्याओं को बाहर निकाल सके। इनसे आपका रिश्ता और सुधरेगा।
जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए नई उम्मीदें जगेगी और आप अपने रिश्तों में और भी खूबसूरती देखेंगे।
रिश्ते में और भी खूबसूरती आपको दिखने वाली है। फैमिली का उत्साह देखते ही बनेगा और ये आपके लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है।
वर्किंग प्रोफेशनल के लिए यह महीना अच्छा रहेगा और उनकी मेहनत उनके साथ खड़ी नजर आएगी। सीनियर से हेल्प एंड सपोर्ट मिलता रहेगा।
जो लोग बिजनेस करते हैं उन्हें भी अच्छे फायदे मिलेंगे। आपका बिजनेस पार्टनर आपके कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहेगा।
आपकी हेल्थ भी अच्छी रहने वाली है। किसी पुरानी जो पहले जा चुके हो वैसी जगह फिर से घूमने जाने वाले हो आप।
यह महीना आपके लिए एवरेज रहेगा। महीने की शुरुआत में आपको विदेश जाने का मौका मिल सकता है, लेकिन इस समय में आपकी सेहत भी बिगड़ सकती है, इसलिए थोड़ा अलर्ट रहे।
लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा महीने के मध्य तक आपकी सेहत मजबूत हो जाएगी।
आपको सरकारी क्षेत्र में काफी बड़ा लाभ मिलने का उम्मीद है, उसका पूरा फायदा उठा सकते हैं।
आपकी इनकम में जबरदस्त बढ़ोतरी होगी, ऐसी योग है, और आपके खर्चों में भी कमी आएगी।
अगर प्रॉपर्टी खरीदने का इरादा बना रहा हो तो आपके लिए ये वक्त बिल्कुल सही साबित होगा।
वर्किंग प्रोफेशनल को अपने काम में मजा आएगा और उसकी वजह से उनका काम भी बढ़िया चलेगा।
बिजनेस प्रोफेशन के लिए यह समय थोड़ा ध्यान देने वाला है।
मार्केट में कंपटीशन बढ़ेगी तो आपको अपनी स्ट्रेटजी में बदलाव करना पड़ेगा।
शादीशुदा जो लोग हैं इनकी मैरिड लाइफ में अगर अपने गुस्से को ये कंट्रोल करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बिहेवियर अपना सही बनाए रखें और शांति से काम लें।
कपल्स के लिए यह महीना थोड़ा चुनौतियों से भरपूर हो सकता है, इसलिए आपको ठंडे दिमाग से काम लेते हुए अपने पार्टनर का दिल जीतने का प्रयास करना चाहिए।
यदि आप प्रवास पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए महीने का दूसरा और चौथा सप्ताह श्रेष्ठ है।
धनु, यह महीना आपके लिए सामान्य रूप से बेनिफिशियल रहेगा। आपकी हेल्थ तो बढ़िया रहेगी और कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी। फिर भी थोड़ा ध्यान दे और व्हीकल सावधानी पूर्वक चलाएं।
आपकी इनकम में इस वक्त बढ़ोतरी दिखाई दे रही है और साथ में खर्चे भी बढ़ रहे हैं।
वर्किंग प्रोफेशनल को काम के सिलसिले में ज़्यादा प्रवास करना पड़ सकता है, जिनकी वजह से आपको थकान का अनुभव होगा।
जो लोग बिजनेस करते हैं उन्हें नए लोगों से मिलने और उनके साथ काम में आगे बढ़ने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
शादीशुदा लोगों को गृहस्थ जीवन बहुत बढ़िया रहने वाला है। आपके रिश्ते में प्रेम बढ़ेगा और नजदीकियां बढ़ेगी। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए ये सप्ताह पहला जो है वो अच्छा रहने वाला है।
जो लोग रिलेशनशिप में है उनके लिए यह सप्ताह अच्छा रहेगा। आपको अपने पार्टनर से खुलकर बात करने का मौका मिलेगा, जिससे अपने दिल की बात उन तक पहुंचाने में कामयाब रहेंगे।
ट्रिप्स पर जाने चाहें तो उसके लिए महीने का दूसरा और चौथा सप्ताह अच्छा रहेगा।
साल दो हज़ार इक्कीस का आखिरी महीना मकर राशि के लिए काफी अच्छा रहने वाला है। आपका पूरा ध्यान आपके काम पर होगा और आप अपने आप को साबित करने के लिए पूरे प्रयास करेंगे।
आपकी जो पकड़ है वो कामों में मजबूत रहने वाली है। आपके बॉस आपको अप्रिशिएशन करने वाले हैं। आपके विरोधी भी आपके नियंत्रण में रहेंगे। आपकी इनकम भी बढ़ने वाली है। खर्चों में थोड़ी कमी होगी।
शादीशुदा लोगों का मैरिड लाइफ खुशनुमा रहेगा और जो लोग किसी रिलेशनशिप में हैं उन्हें भी इस महीने अच्छे नतीजे मिलेंगे।
जो लोग किसी रिलेशनशिप में है उन्हें भी इस महीने अच्छे नतीजे मिलने वाले हैं। आप एक दूसरे के साथ घंटों तक बातचीत में बिजी रहेंगे, जिससे रिश्ते में मीठी मीठी बातों के द्वारा रस घोलने में कामयाब रहेंगे।
स्टूडेंट के लिए अगर हम अभी बात करें तो पढ़ाई का मजा अपने आप आने लगेगा आपको और आगे बढ़ने के लिए आपको मौका मिलेगा।
ट्रिप्स पर जाने के लिए अगर आप सोच रहे हैं तो दूसरा और तीसरा सप्ताह उत्तम रहेगा।
यह महीना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। महीने की शुरुआत में आप किसी लंबी ट्रिप पर जा सकते हैं। ये ट्रिप आपके फायदे को बढ़ाने वाली साबित होगी।
अगर आप संपत्ति खरीदने के लिए कोई प्लान बना रहे हैं तो ये महीना आपके लिए बेस्ट होने वाला है।
वर्किंग प्रोफेशनल्स का प्रभुत्व बढ़ेगा और बॉस भी आपकी तारीफ करेंगे। इससे आपके अच्छे नतीजे आपको मिल सकते हैं। आपका इंक्रीमेंट हो सकता है।
बिजनेस जो लोग कर रहे हैं उनके लिए नए प्लान्स रजू करेंगे या आगे बढ़ेंगे जिसमें वो सफल होंगे। प्रॉफिट मिलने की संभावना बढ़ेगी।
सेहत में सुधार होगा, पुरानी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। लोग आपसे बड़ी बड़ी सलाह लेने आएंगे। पारिवारिक जीवन संतोषपूर्ण रहेगा।
लव लाइफ में रोमांस भरपूर रहने वाला है। एक दूसरे से कोई महंगा गिफ्ट भी दे सकते हैं आप। शादीशुदा लोगों की जो मैरिड लाइफ है वो भी बेस्ट रहने वाली है। आपका पार्टनर आपको काफी हेल्प करने वाला है।
महीने की शुरुआत और तीसरा सप्ताह प्रवास पर जाने के लिए उत्तम रहेगा। स्टूडेंट्स को पढ़ाई में जबरदस्त लाभ होगा। मीन राशि, साल दो हज़ार इक्कीस का अंतिम महीना मीन राशि के लोगों के लिए फलदायक रहेगा।
सेहत में हल्का फुल्का सुधार होगा, फिर भी आपको अपनी डाइट पर ध्यान देना चाहिए। आपको भाग्य का साथ मिलेगा, इससे आपके कई काम बनेंगे, लेकिन कुछ काम भाग्य की कमी के कारण अटक भी सकते हैं।
वर्किंग और प्रोफेशनल जो लोग हैं इनके लिए इंक्रीमेंट मिलने की संभावना बन रही है।
जो लोग शादीशुदा है उनका गृहस्थ जीवन इस समय में मजबूत स्थिति में रहेगा और जीवन साथी से आपके रिश्ते के बीच की दूरियां खत्म होगी, समाप्त होगी।
यदि आप किसी को प्यार करते हैं तो इस समय का ध्यान रखें। कुछ भी ऐसा न करें जिससे उनके मन को ठेस पहुंचे।
यात्रा करने के लिए महीने का जो दूसरा और तीसरा सप्ताह बेटर रहने वाला है। स्टूडेंट को पढ़ाई में और थोड़ा ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी।